मोधी जी को 10 लेटर लिखता हूँ जब अकल बट रही थी मोधी जी लास्ट में थे अकल उनके काम आई नहीं क्योंकि 800 करोड का बिले ट्रेवल का उनको यह नहीं मालूम वीडियो कांफरेंसिंग होती है सरदार वल्लब भाई पटेल कांगरेस के ट्रेजरार थे तो नेशन लेते थे जैसे लोग अवें ऐसे ही पहले थे लोगों न उड़ा दिया रहे तो बड़े पैसे कमा रहा है उनके कानों तक बात पहुची वह भया मैं पैसे ने लेता मीटिंग बुलाई पूचा वह पैसे क हमा के आदमी क्या करता है जी करता है क्या है मकान बनवाता है मैं वचन देता हूं मैं कोई मकान नहीं बनवाओंगा आप सबसे मेरी गुजारिश है आप मुझे सरदार वल्लब भाई पटेल के मकान का एड्रेस दे दो दिल्ली में बंबई में महाराश में गुजरात में उ मोदी जी उनकी मूर्ती पे छे हजार करोड खर्च करके आएं हम बनाने में असमर्थ हैं और गया चाइना को किसलिए यह मूर्ती मोदी जी ने बनवाई थी मोदी जी कुत्व मिनार की जगे मोदी मिनार बनवाओ ताज मेहल की जगे मोदी मेहल बनवाओ भारत माता की मूर्त करदी के जिंदा नहीं है, सरदार पटेल ने अपने जिंदगी में एक आदमी की जिंदगी बरवाद नहीं की, उनकी मूर्ति ने 30 गाओं के 10,000 लोगों की जिंदगी बरवाद कर दिये, calculation करके भेजा शर्मा जी मैंने का जी ये मेरी calculation है 137 साल लगेंगे इस मुर्ती की cost recover करने में नहीं जी ये tourist circuit है tourist circuit कैसे वो है ही नहीं सिंगापुर छोटा सा है इंडिया इतना बड़ा है सिंगापुर में जादे tourist आते हैं मैं tourist department में गया अरे शर्मा जी आपको नहीं मालू नहीं आप शिमला जाएए बस से उतरिए एक बैग आपके पास है कुली मांगेगा एक हजार दूसरा कुली आएगा नहीं बोला सिंगापुर में ऐसा tension नहीं है लक्षमी जी चाहिना से गनेश जी चाहिना से होली की पिचकारी चाहिना से दिवाली की लड़ चाहिना से चाहिना की होती है दिवाली हमारा होता है दिवाला साथ सो करोड कमा के जाता है रक्षा बंदन की राकी चाहिना से चाननी चौकी मुसलिम फैमली साल भर रक्षा बंदन की राकी बनाती थी उनका जीवन यापन होता था अब रक्षाबंधन की वो भी चाइना से आ रही है सरदार। सरदार। जाएगी आपको कुछ आइडिया नहीं है मनुष जीवन इस धर्ती पे सिर्फ सो साल बचा है प्रकरती को 1 million years, 10 लाक साल लगे थे वायू मंदल में CO2 का लेवल 200 PPM करने में आदमी ने 100 साल में 420 कर दिया है तीन साल से साउथ अफरीका में बरसाथ नहीं हुई है जो खिलाड़ी कहते भईया बाहराजा टॉयलेट में पानी नहीं है हिमाले के गलेशियर पिगल चुके है राजस्थान में तापक्रम 54 डिग्री सेंटी ग्रेड B.S.F. के जवान रेट में पापर भून रहे थे लाटूर, मराटवाडा, महारास्ता 100 अकर का मालिक घर पे ताला लगा के जा रहा है भईया कहां जा रहा है कहीं शुगर मिल में जाड़ू मारूंगा क्यों? पुझी 100 अकर का क्या कहूँ? बरसात हुई नहीं, पानी है नहीं पिसले साल जब ओलम्पिक हुए थे चाइना में तो उन्हें कहा ये बरसात हमारा फंक्शन खराब ना कर दे तो उन्होंने सिल्वर आयोडाई डिस्प्रे कराके बादलों में आर्टिपिशल रेन कराई थी महारास्टा गोवर्मेंट ने कल 30 करोर अलोट की है आर्टिपिशल रेन के लिए हम कुछ जानना नहीं चाहते समुंदर का लेवल सारे 3 फूट बढ़ेगा लाखों लाख केरल के लोगों को कहां बसाओगे हवा की बार नहीं कर रहा हूँ आर्टिक की बरफ पिगल चुकी है जब आग लेगेगी जब कुवा खोदोगे बहुत सारे आप मैं आता हूँ जंतर मंतर जो नई पीड़ी है उसे तीनी बात करती है मैंनू की तैनू की सानू की मुझे क्या तुमें क्या हमें क्या गौर्ण्मेंट का काम है हम दुनिया में सबसे उल्टे क्यों है स्वीडन ने कल 100 डॉलर का सर्चाज लगाया है एर ट्रेवल पे फिनलेन ने बेन कर दिया कोई हवाई जासे नहीं जाएगा योरोप में कार्बन क्रेडिट एविएशन के लिए पूरे साल आप एक स्टाफ फ्लाइट नहीं ले जा सकते क्यों जो हवाई जासे जाता है पचास गुना जादे इंदेन इस्तेमाल करता है पचास गुना जादे प्रदूशन फैलाता है हम दुनिया में उल्टे क्यों है दर्ती गरम हो रही है सबसे जादे प्रभा हमारे देश पर पड़ेगा मैं बता चुका हूँ ऐसा कहीं भी नहीं है न्यूकलियर बेन कर दिया थ्री माइल आइलेंड वो हुआ था एक्सिडेंट अमेरिका में तीस साल से वहाँ कोई ओडर नहीं है जर्मनी ने बेन कर दिया स्वीडन ने कर दिया आप गूवल पे जाओ चेर्नोबिल टाइप करो दुनिया की सबसे महेंगी इमारत युक्रेन में बन रही है जब इससे महेंगी इमारत आज तक बनी नहीं नुकलियर एक्सिडेंट को कवर करने को हम नुकलियर के पीछे भाग रहे हम एयर ट्रेवल के पीछे भाग रहे मैं क्या क्या बताओ आँ आपको सरिता भिहार चलो हर दूसरे घर में एक कैंसर पेशेंट है मैं रवी शंकर परसाद के पास गया जर्मनी से डॉकुमेंट लाया किसी भी देश में आप जाके कह सकते हो भई या बताओ यहां कितना रेडियेशन है हमारे यहां ऐसा कोई नियम नहीं है रवी शंकर परसनली आके मिलना अब मेरे लड़के की साधिये मैं परसनली मिलू हम वहां लोग कॉस डेडियेशन लगानी है मैं उनके पास गया टावर वालों अरे शर्मादी दस टावर तीस सीक्योटी वाले तीस ओपरेटर दस जेनरेटर सब की छुटी करके एक टावर लगा थी भैया आप लोग हजार गुना रेडियेशन टावलेट करने को मजबूर हो डॉकुमेंट है मेरे पास जैपूर और बंबई जब से ये टावर लगी छे लोग कैंसर से मर गए कोई जानना ही नहीं चाहता रेडियेशन ना जो टॉप पे लोग है उनको कुछ अकल नहीं है ऐसे लोग रिकूरूट करें मैं जाता हूं बताने मैं आई आई टी से पढ़ा हूं लंदन से पढ़ा हूं लोकुमेंट लाता हूं लेकिन यहां कोई अकल वाले की कोई विवस्था ही नहीं है मोधी जी क्यों 800 करोड खर्च करते हैं ट्रेवल पे पता नहीं वीडियो कांफरेंसिंग हो सकती है 6000 करोड मूर्ती पे गरीब देश का पैसा तीन साल का बच्चा रोड पे पैन बेच रहा है अरे 6000 करोड हमें आजाद हुए आज 70 साल हो गए दुनिया के 40% असिक्षित मेरे देश में रहते हैं क्यों हमने कुछ किया ही नहीं है रेश्यन रिवोलूशन हुआ था क्यमिनिस पार्टी का डिक्टार था इच वन टीच वन दुनिया के 55 प्रतिशत कुपोशित बच्चे मेरे देश में रहते हैं क्यों आदमी मा के पेट से होगा पैदा होगा क्या आम के पेट पे लगेगा 52% फीमेल आर एनिमिक नई पीडी स्वस्थ कैसे पैदा होगी गुडगाओं में रहता हूँ फॉर्टीज होस्पिटल में अनिमिया क्लिनिक खुलवाया है डाक्तर राजेज भारगव इंचार्ज है इतना दुख है आपको बताते हुए गुडगा में 76% गर्ल्स आर एनिमिक 86% लड़कियों के बाड़ी में 3-5 ग्राम खुन है इस पर कौन काम करेगा कोई मेरे चुप करा देते हैं शर्मा जी ये डिसकेशन है क्यों नहीं है खाली हम नीरव मोदी डिसकेश करते रहे मैं आपको मलेशिया का बताता हूँ एक आदमी ने अख़वार में पढ़ा कि हमारी गौर्मेंट पर इतना लोन है ओर्डिनरी आदमी कोई बड़ा सेलिब्रेटी नहीं था उसकी कटिंग लेके वो घर-घर गया लोगों को बताया चंदा इखट्या किया मिनिस्टर को देके आया कि भई ये लोन उतारो गौर्मेंट का हमें निरमोधी सरकारी पैसा लेके भाग गए मेहल चोक सी सरकारी पैसा कितना अंतर है हमें मलेशिया का ओर्डिनरी आदमी चंदा इकटे करके लाया है लोगों से और गौर्मेंट का फौरिन लोन उतारा यही मैं खहरा हूँ इसको आगे बढ़ाओ मुझे रोक लेते हैं लोग अभी मैं डरता नहीं हुगाई मैं नहीं पीडी को बताना मेरी ड्यूटी है मनुष जीवन इस धर्थी पर सिर्फ सो साल बचा है हमको इस पर बात करनी चाहिए अभी दो सो कंट्रीज के लोग आये थे लेना पड़ता सोलर लगाने के लिए अब दो डिगरी बढ़ेगा ना हमें खाना मिलेगा ना पानी मैं चाहता हूँ आप लोग मेरी बात सुनो ये साइन्टिफिक फैक्स हैं कोई मेरी अपनी बनाई बात हैं नहीं है हरे को पूरी मनुष्की स्रश्टी इस धर्ती से खतम होने के कागार पर है यदि हमने कोई अक्षन नहीं लिया दन्यवाद